हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे AppliedMechanics के जो चैप्टर फर्स्ट है यांत्रिकी के बारे में और उसकी उपयोगिता के बारे में, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो आज उसी के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए हमारे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। आइए स्टार्ट करते हैं। आज आपको हम बताएंगे AppliedMechanics के कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक, जिसे पढ़कर आप लोग आसानी से एग्जाम क्रैश कर सकते हैं। और आपकी स्कीम डेट भी आ चुकी है, कब तक एग्जाम होंगे आपकी 15 मई से लगभग जो है वो Second Semester का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। आइए देखते हैं यांत्रिकी किसे कहते हैं, क्या होता है यांत्रिकी। तो देखिए यांत्रिकी, यांत्रिकी यानी मैकेनिक्स, यह विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत बलों का व्यवहार तथा वस्तु पर उसके प्रभाव के अध्ययन में के विषय में अध्ययन करते हैं। मतलब कि यांत्रिकी विज्ञान की ही एक शाखा होती है। मतलब इसके द्वारा यह पता चलता है इसके द्वारा कि जो भी बल लग रहे हैं किसी बॉडी पर, वह उस पर किस प्रकार से काम कर रहे हैं, उसके वर्णन प्रभाव का जो वर्णन करते हैं वो हम लोग यांत्रिकी के अंतर्गत ही करते हैं। ठीक, इसे हम लोग बल विज्ञान भी कहते हैं। यांत्रिकी को हम लोग मौलिक रूप से बल विज्ञान भी कहते हैं। इसकी जो शाखाएं हैं वो कई प्रकार की होती हैं। ये देखते हैं इसकी कौन-कौन सी शाखाएं हैं। आपका प्रश्न चैप्टर नंबर फर्स्ट है। तो इसमें देखिए जो आपका यांत्रिकी है यह दो प्रकार का होता है, स्थिति विज्ञान यानी स्टैटिक और गति विज्ञान यानी डायनामिक्स। तो जो आपका गति विज्ञान होता है उसमें भी दो टाइप के होते हैं, शुद्ध गति विज्ञान और बल गति विज्ञान। तो इसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं स्थिति विज्ञान यानी स्टैटिक क्या होता है। तो स्थिति विज्ञान होता है इसके अंतर्गत विरामावस्था में वस्तुओं पर बल बलों के प्रभाव का अध्ययन करते हैं। मतलब आप लोग इसको सोचिए, जब स्थित स्थित मतलब विरामावस्था, तो आप लोग टॉपिक से ही मतलब हेडलाइन से ही आप लोग आंसर निकाल सकते हैं। स्थिति विज्ञान यानी इसके अंतर्गत विरामावस्था में जो वस्तुओं पर बल लगता है उसका प्रभाव का अध्ययन करते हैं। उसके बाद आता है आपका गति विज्ञान। तो गति विज्ञान में क्या होता है आपका कि इसके अंतर्गत बलों के प्रभाव में गतिमान वस्तुओं का अध्ययन करते हैं। स्थिति में विरामावस्था था और गति में गतिमान हो गया। ठीक, तो अब इसका दो भाग था आपको हमने बताया, तो एक था शुद्ध गति और दूसरा था बल गति। तो शुद्ध गति में क्या होता है, इसके अंतर्गत वस्तुओं की केवल गति के विषय में अध्ययन करते हैं। शुद्ध गति में जो होता है उसमें केवल वस्तुओं के गति के विषय में अध्ययन करते हैं। हालांकि यह गति बलों के प्रभाव से उत्पन्न होती है, लेकिन जो आप लोग ये जानते हैं गति जो उत्पन्न होती है वह बलों के प्रभाव से ही उत्पन्न होती है। फिर भी बल या संहति पर विचार नहीं, मतलब उसके जो बल वह जो बल रखता है वह उसके द्रव्यमान पर हम लोग कोई विचार नहीं कर सकते, इसे शुद्ध गति विज्ञान कहते हैं। नेक्स्ट है आपका बल गति विज्ञान। तो बल गति विज्ञान में आपका आता है, इसे कहते हैं काइनेटिक्स, मतलब इसके अंतर्गत गति के साथ साथ बल तथा द्रव्यमान पर भी विचार करते हैं। शुद्ध गति विज्ञान में क्या था कि उसमें हम लोग बल और संहति यानी मास या द्रव्यमान पर विचार नहीं करते थे, और बल गति में जो है इसमें गति तो रहती है लेकिन उसके साथ साथ बल और द्रव्यमान पर भी हम लोग विचार करते हैं। आइए देखते हैं इसमें अगला टॉपिक क्या है। आइए AppliedMechanics को दूसरे भाषा में समझते हैं। इंजीनियरिंग से संबंधित या यांत्रिकी की एक महत्वपूर्ण शाखा है, वह विज्ञान संबंधित था। अब इसे इंजीनियरिंग में हम लोग डाल रहे हैं तो यह इंजीनियरिंग से संबंधित एक महत्वपूर्ण शाखा होती है यांत्रिकी। इसमें इंजीनियरिंग के अंतर्गत विभिन्न वस्तुएँ जैसे मशीन के पुर्जे, यंत्र विन्यासों, ढांचों आदि के अवयवों आदि से संबंधित यांत्रिकी की समस्याओं को हम लोग इसके द्वारा हल करते हैं। किसके द्वारा? AppliedMechanics के द्वारा। तो AppliedMechanics की सभी शाखाओं के लिए मूल सिद्धांत वही रहते हैं, परंतु समस्या के आधार पर उनका रूप बदलकर आवश्यकता अनुसार प्रयोग करते हैं। जैसे कि सबका हल तो एक ही कारण से किया जाता है, लेकिन जिस प्रकार से जितनी समस्याएँ होती हैं उसी प्रकार से इसे सॉल्व करके हम लोग उस मैकेनिक्स का प्रयोग करते हैं। और इसमें क्या है, इसकी उपयोगिता जो है बहुत ज़रूरी है। अगर उपयोगिता नहीं जानेंगे तो आप कुछ कर नहीं पाएंगे। तो इसकी उपयोगिता को देख लेते हैं आगे। तो यहाँ पर देखिए यांत्रिकी की उपयोगिता। यांत्रिकी उपयोगिता मतलब मैकेनिक्स जो है इंजीनियरिंग का एक बहुत ही अभिन्न अंग होता है। इसके ज्ञान का उपयोग जो है वह वस्तुओं के निर्माण, क्रिया तथा परीक्षण में होता है। तो जैसे मशीन या यंत्र विन्यास के किसी पुर्जे, ढांचे या अन्य अवयवों के निर्माण के लिए सर्वप्रथम उस पर हम लगने वाले बल को ज्ञात करते हैं। ठीक, कोई भी बल लगेगा तो सबसे पहले हम लोग उस बल को ज्ञात करेंगे, फिर उसके प्रभाव पर विचार करेंगे कि वह बल उस पर किस प्रकार की क्रिया कर रहा है, और करके अंग का साइज तथा उसके पदार्थ निश्चित किए जाते हैं। इसके लिए यांत्रिकी के मूल सिद्धांत प्रयोग किए जाते हैं, वह आपको हम बताएंगे अगली वीडियो के माध्यम से। इसका उपयोग देखते हैं आप लोग पहले। तो देखिए यहाँ पे इंजीनियरिंग में अत्यधिक उपयोगिता के कारण ही यांत्रिकी के मूल सिद्धांतों को विभिन्न रूपों में प्रयोग करके इंजीनियरिंग के उनके विषयों जैसे द्रव स्थिति विज्ञान, द्रव गति विज्ञान, गैस गति विज्ञान, वायु गति विज्ञान तथा ऊष्मा गतिकी आदि का अध्ययन करते हैं। इन सब के बारे में हम आपको बताएंगे। फलस्वरूप अनेक उपयोगी मशीनों, यंत्र विन्यासों तथा ढांचों आदि का निर्माण करते हैं, जिनकी आधुनिक युग में पर्याप्त उपयोगिता रहती है। ठीक, ये सब इसके उपयोग हैं, इसे ध्यान से देखिए। जैसे मोटर, वायुयान, इंजन, पुल, भवन, डैम, अंतरिक्षयान तथा सामान्य वस्तुएँ आदि, इन सब का प्रयोग किया जाता है। अर्थात प्रत्येक उस वस्तु के निर्माण, प्रयोग या अध्ययन में जिसमें बल या गति पर विचार करना आवश्यक हो, यांत्रिकी का ज्ञान होना आवश्यक है। अगर आपके पास यांत्रिकी का ज्ञान नहीं है तो ये सब देखिए, घड़ी, पंखा, सामान्य वस्तुएँ, पुल, भवन, डैम, इन सब पर कार्य करना बहुत ही कठिन हो जाता है। कितने प्रकार से फोर्स लगते हैं, ये सब अगर आपके पास ज्ञान नहीं है तो आप लोग इन सब पर कार्य नहीं कर सकते। इसके अतिरिक्त दैनिक जीवन में अनेक ऐसी क्रियाएँ हैं जिनको समझने के लिए यांत्रिकी की ज्ञान बहुत ही आवश्यक है। उसके अतिरिक्त भी दैनिक जीवन में भी आपका यांत्रिकी का बहुत महत्व है, जैसे चलना, फिसलना, खाना पीना, चढ़ते समय झुकना, तैरना, पतंग उड़ाना। तो ये सब देखिए यांत्रिकी की उपयोगिता है आपके दैनिक जीवन में भी। तो ये थे कुछ आज के टॉपिक। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से अगले वीडियो में।